नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है मेरे चैनल आयरुवेदी कम्रित क्यान पर दोस्तों आज मैं आपको गुर्दे की पत्री की समस्या से एक हप्ते में चुटकारा पाने का नुश्का बताने जा रहा हूं प्रेंट्स कीड्निया ब्लेडर में पत्री होना एक बहेंकर पिडा दायक रोग है मूत्र में पाई जाने वाले रैसानिक पदार्थों जैसे यूरिक एसीड, फासफोरस, केल्सियम और और अक्जिलिक एसीड से मूत रंगों में पत्री बनती है जिन पदार्थों से फत्री का निरमाण होता है उन में केल्शियम ओक्जोलेट फर मुख है। केलिशियम की मातरा बढ़ने पर स्टोन बनने की समस्या होती है। जिन लोगों को किड्नी में पत्री है वो लोग 10 mm की पत्री जो नुसका में बताने जा रहा हूं। इस नुसके को इस्तेमाल करके एक अपते में पत्री से छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए आपको एक लीटर निम्बू का रस लेना है और पंसारी की दुकान से नौसाधर जिसको अमोनियम कलोराइड भी बोलते हैं सज्जी खार यानि इसको पापड में बिस्तेमाल किया जाता है जो खार और कलमी सोरा ये चार चीजे लेकर आनी है और चारों को बारिक पीषना है इन चारों में से 25-25 ग्राम लेकर निम्बू रस में डाल कर रख दें दूसरे दिन से 10-10 एमेल लेकर एक गिलास पाने में मिला कर पिलाएं जब तक यह एक लिटर निम्बू रस खतम होगा आपकी पत्री पेसाब के साथ निकल कर बहर आ जाएगी दोस्तों कितन पाने पीएं पत्री की समस्या के साथ-साथ यह नुसका आपकी आमवात, एसीडिटी, कब्ज और गेस की प्रॉब्लम को भी दूर करेगा प्रेंट्स, किड्नी स्टोन से बचाव के लिए खान पान में हरी सबजियां, मौस में फ्लों के साथ फाइबर यूगत चीज़े खाने चाहिए, प्रियाप्त मातरा में पानी पिना चाहिए, बच्चों को जंक फूर्ड और फास्फूर्ड से दूर रखना चाहिए दोस्तों, आसा है, मेरे दुबरा दीवी जानकरी आपको पसंद आई होगी, ऐसे ही ज्यानवर्दक वीडियो में आपके लिए विशे में लाता रहूँगा, इसके लिए मेरे चैनल को लाइक करें, सेर करें, सब्सक्राइब करें, थेंक्यू